हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी फ्रेंड माधुरी। कैसे हैं आप सब? होप अच्छे ही होंगे। आज हम सब लोग मिलकर बनाएंगे आम का मुरब्बा। इसे आम का मुरब्बा भी कहा जाता है, इसे गलका भी कहा जाता है। इसको अलग-अलग जगह पर अलग-अलग चीज़ें कहते हैं। कोई आम की लौंज कहता है। इसको सब लोग अलग-अलग स्टाइल से कुछ भी कह सकते हैं। ये हम लोग आम, कच्चे आम और गुड़ से बनाते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। आप बनाइएगा और खाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको। ये बहुत टेस्टी होता है। चलिए देखिए, हम ले लेंगे आधा किलो आम। ये कच्चे आम हैं, इनको अच्छे से धो करके साफ़ करके रखा हुआ है। ये कच्चे आम हैं, ये ऐसे देखिए एकदम कच्चे होने चाहिए। इसको हम कोई कपड़ा ले लेंगे, उससे रगड़ रगड़ के साफ़ कर लेंगे। सूखे कपड़े से साफ़ कर लीजिए। ये कॉटन का कपड़ा होना चाहिए। ऐसे रगड़ रगड़ के साफ़ करके ये ऊपर का टॉप काट लीजिएगा, क्योंकि टॉप बहुत गर्म होता है, इसको काटना ज़रूरी होता है। इसको काट लीजिएगा। इसको काटने के बाद में हम इसको कोई भी पिलर से इसको छील लेंगे। आप इसको छील लीजिए इसे अच्छे से, ये बहुत आसानी से छिला जाता है। जैसे आलू होता है उस तरह से, उस तरह से छिला जाएगा। ये देखिए इस तरह से आसानी से छिल जाता है। ये देखिए पूरा आम हमने छील लिया है इस तरह से। और ये पूरे आम को सारे जितने हैं उनको सबको छील लेंगे, सबका टॉप काट के। ये देखिए छील लिया हमने पूरा आम, आम काट के छील लिया है, सबका टॉप भी काट लिया। अब देखिए इस तरह से ये हम लोग इसको चार टुकड़ों में काट सकते हैं, ऐसे इस तरह से, या आठ टुकड़े में भी काट सकते हैं बीच से इस तरह से। ये हम लोग के पास कटर होता है तो काट लेते हैं, आम काटने वाला कटर आता है। अगर ना मिले तो आप बाज़ार से भी कटवा सकते हैं, छिलका बाद में उतार लीजिए। ये देखिए इसे अब कट नहीं रहा है, इसीलिए हम इसको धीमे धीमे इस तरह से काट लेंगे। इसका सारा पल्प निकाल लेंगे, गूदा। ये देखिए इस तरह से निकाल लेंगे। ये, ये इस तरह से देखिए आराम से चाकू से निकल जाएगा। बीज नहीं कटती है, बीज रख दीजिए। ये देखिए पूरा कट गया है, ये पूरा सारा पूरा काट के हमने निकाल लिया है। और ये देखिए आम, ये गुठलियाँ हैं, ये गुठलियाँ भी आ, कुछ लोग बनाते हैं, इसमें गूदा जो छोड़ देते हैं, इसको भी उसमें डाल देते हैं, बहुत टेस्टी होता है। ये पंजाब में इस तरह से बनाया जाता है गुठलियों से, ये बहुत टेस्टी होता है। इसमें थोड़ा सा अगर आप ये गूदा छोड़ देंगे, उसको बनाएंगे, बहुत टेस्टी लगेगा। और जो ये जो आम के कांटे रखे हैं, इससे लाल मिर्च डाल करके चटनी बनाते हैं पंजाब में लोग, इस तरह भी बनाते हैं। और हम लोग आज इसका बनाएंगे गूदे का, इस तरह से। ये देखिए काट के रखा हुआ है। अगर आपको पसंद हो तो और छोटे पीस कर लीजिए। और ये इस तरह से काट करके तैयार कर लिए। ये अब हम पैन ले लेंगे, मोटे तले का होना चाहिए पैन, जिसका पैन नीचे से तला मोटा होना चाहिए। ये गैस ऑन कर लिया, ये पैन रख लिया हमने।
ये पैन रखने के बाद में पैन गर्म होने देंगे। देखिए पैन गर्म हो रहा है। अब पैन गर्म हो गया है। अब हम इसमें तेल डाल देंगे। ये है तेल, ये हमारा करीब दो से तीन चम्मच तेल होना चाहिए। तेल डाल दिया, इसको गर्म होने दीजिए तेल को अच्छे से। ये तेल देखिए स्मोकिंग पॉइंट तक गर्म हो गया। देखिए धुआँ निकल रहा है, आप देख सकते हैं ये धुआँ निकल रहा है। ये इस तरह से गर्म हो जाएगा ये अच्छे से। अब इसमें हम लोग को तड़का डालना है। ये देखिए ये panch phoron है, panch phoron होता है, मिलता है बाज़ार में। आप इसको डालेंगे। इसमें होता है राई, मेथी, सौंफ, जीरा और कलौंजी। अगर ये आपको panch phoron ना मिले तो ये पांचों चीज़ आप डाल सकते हैं। ये दिए है दो से तीन चम्मच होगा, ये हम इसमें डाल लेंगे। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, बहुत टेस्टी भी लगता है। इससे हम लोग का आम का ये मुरब्बा ये बहुत टेस्टी लगेगा इसकी वजह से। इसमें सौंफ मैंने थोड़ी ज़्यादा डाली है क्योंकि मुझे सौंफ पसंद है। ये देखिए ये खड़ी लाल मिर्च, लाल मिर्च ज़रूर डाल दीजिएगा तीन चार। आप तीखा खाते हो तो तीखा बाद में हम लाल मिर्च डाल सकते हैं। ये ये मिर्च को पकने दीजिए और मसाले ऊपर आने दीजिए। इस तरह से देखिए ऊपर पक पक के ऊपर आ रहे हैं। इस तरह से बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है और स्मेल बहुत अच्छी आ रही है। सौंफ की महक बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए बहुत अच्छे से पक रहा है ये। ये सबको पकने दीजिए अच्छे से। अब ये आम हम ले लेंगे, आम को इसी में छौंक देंगे, इसी तेल में डाल देंगे इस तरह से। अगर आपके यहाँ धूप आती हो, अगर आपको कुछ दिन रखना हो तो आप इसको थोड़ा देर धूप में भी दो तीन घंटा रख करके फिर पका सकते हैं। ये देखिए इस तरह से ये तुरंत खा सकते हैं हम लोग। ये एक आध हफ्ता आराम से चल जाता है। ये इस तरह से देखिए तेल में मिक्स कर लेंगे। ये इस तरह से देखिए ऊपर नीचे पूरा मिक्स करेंगे, क्योंकि खाली उसका गूदा गूदा है तो आप इसको आराम से मिला करके खा सकते हैं। बहुत जल्दी भी बन जाएगा। ये ये अगर आपका मन करे इस समय ये डाल सकते हैं आप इसमें। ये पक जाने तक इसको पकाएंगे, ये गल जाएगा। ये देखिए हल्का हल्का गल रहा है ना, इस तरह से अब ढक देंगे। ढक करके थोड़ा देर छोड़ देंगे इसको। ये पक रहा है, इसको छोड़ दिया हमने और गैस एकदम सिम पर कर दी है। देखिए एकदम सिम पर रखिएगा क्योंकि ये, ये हल्का है। ये आम की गुठलियाँ नहीं ना होने की वजह से ये देखिए ये पक गया है हल्का। ये देखिए अब हम इसको चलाएंगे इस तरह से। इसको थोड़ा और मिक्स कर लेंगे। देख रहे हैं ना आप, आम गला। अब इस समय थोड़ा सा नमक आधा चम्मच डाल देंगे। आधा चम्मच ही डालिएगा। इससे नमक का फ्लेवर डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है और इससे मतलब टेस्ट और इन्हेंस होता है डालने से।
ये आप डाल दीजिए। और ये देखिए गुड़ ले लिया हमने। ये लगभग दो कटोरी के करीब हमारा ये गूदा था, इसलिए हम इसमें गुड़ भी दो करीब, दो कटोरी भर डाल देंगे। आपको जैसा स्वाद कम ज़्यादा पसंद हो आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं। इस समय चीनी भी डाल सकते हैं, गुड़ का बूरा भी डाल सकते हैं, आपके पास जो अवेलेबल हो डाल सकते हैं। गुड़ से बहुत अच्छा स्वाद आता है, इसीलिए गुड़ हम डाल रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगने लगेगा गुड़ डालने के बाद, मतलब समझिए कि दो डबल टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। इस तरह से देखिए गुड़ डाल के हम मिला लेंगे। ये देखिए ये और डाल दिया हमने, ये दोनों कप गुड़ डाल दिया। अब इसको मिक्स करेंगे। अब ये देखिए विनेगर ले लिया, वाइट विनेगर। वाइट विनेगर को भी हम लोग को डेढ़ चम्मच डालना है। जो भी आप खाते हो विनेगर वो ले लीजिएगा, इससे भी फ्लेवर और बढ़ जाएगा और ये थोड़ा प्रिजर्व भी हो जाता है इससे। देखिए ये एक चम्मच ले लिया हमने, ये एक चम्मच हो गया। नॉर्मल स्पून जो हमारे घर में होता है वही लेंगे। ये आधा और, ये देखिए आधा और ले लिया हमने, ये इसमें डाल दिए। इससे फ्लेवर भी अच्छा होगा, प्रिजर्व भी हो जाएगा, दोनों काम हो जाता है। ये देखिए इस तरह से मिला लिया हमने। इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गुड़ उसमें खूब अच्छे से मिक्स हो जाएगा। गुड़ और आम का पता ही नहीं चलता है कि क्या कहाँ गुड़ है कहाँ आम है, एकदम एकदम अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इसको अच्छे से चलाते हुए हमें मिक्स कर लेना है। अब ये देखिए ढक दिया था हमने, ये थोड़ा देर बाद खोल करके देखिए, ये देखिए इस तरह से ये एकदम लिक्विड हो गया है। इसमें पानी मत डालिएगा, पानी डालने से ये ख़राब हो जाएगा। ये देखिए अपने आप गुड़ ने इतना पानी छोड़ रखा है और आम ने कि अपने में खुद ही इतना अच्छा बन गया। ये देखिए अब देखिए तेज़ कर दिया हमने आज। और ये देखिए बबल्स आने लगे ना ऊपर। अभी इसकी चाशनी नुमा बन जाएगी हल्की हल्की। ये देखिए इस तरह से मिक्स करिएगा। अब छोड़िएगा मत इसको, क्योंकि ये अब छोड़ देंगे तो गुड़ नीचे से पकड़ लेगा और आपका जलने की स्मेल आने लग जाएगी आपके अचार में, मुरब्बे में। इस तरह से हिलाते हुए खूब अच्छे से पका लीजिएगा। ये देखिए कांच जैसा दिख रहा है ना, एकदम चमकने लग जाता है। बहुत अच्छी चमक, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बहुत बनाने में भी आसान है और खाने में भी टेस्टी है। ये देखिए इस तरह से हम चलाते रहते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि ये जल जाएगा तो फिर ये फ्लेवर ख़राब हो जाएगा इसका। इस तरह से हिलाते रहिए इसको लगातार। देखिए ये देखिए बहुत अच्छा बन रहा है, टेस्टी। ये इस तरह से हम हिलाते रहेंगे, बहुत अच्छा हिलेगा, बहुत अच्छा बनेगा, सॉरी। ये देखिए ये बन के तैयार हो गया है। अच्छा लग रहा है ना आप लोगों को भी।
ये देखिए, ये बहुत टेस्टी बनता है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है, सबको बहुत पसंद आता है ये। ये आप रख के भी खा सकते हैं। ये इस तरह से ये आप ज़्यादा आम का भी बना लीजिए। ये देखिए, ये बन के तैयार हो गया हमारा मुरब्बा। अच्छा लग रहा है ना, टेस्टी। बनाइएगा, ट्राई करिएगा, खाइएगा, खिलाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो करिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगा, आप बनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।